आज के सफर की सुरुवात हम कर रहे हैं जगदिश टेमपल से यह मंदिर चार सू सार पूराना है और मंदिर में स्थित चार हाथों वाली विश्णु भ्रगवान के प्रतिमा एक काले पत्थर से बनी हुई है यहां से प्राप्थ जानकरी के अनुसार भगवान जगनात की यह मुर्थी गुंगरपुर के पास कुन्बा नामक गाव में एक प्रेड के नीचे खुदाई से प्राप्थ की हुई हुई थी तब से लेकर मंदिर के निर्मान कार्य के पूरे होने तक भगवान जगनात जी की मुर्थी को एक पत्थर पर रखकर उनकी पूजा आरदना की गई थी वह पत्थर आज भी मंदिर में मौजूद है जिसके सिर्फ श्पड समात्र से ही सरीर की सारी पीडाई और दर्द दूर हो जाते हैं अगर गौर से आप देखेंगे तो मंदिर की बहार प्रतिमाव में लगे हुए गोर सवार और हाथी को आप खंडित हुआ पाएंगे मंदिर के निर्माण के 28 साल बाद मुगल सासक औरंग जिब के आदेश्ट पर उसकी सेना ने मंदिर पर हमला किया था औरंग जिब के साइनिक मंदिर को सिर्फ बहार से ही खंडित कर पाया थे भगवान जगन्नाची की मुर्दी को वे हाथ भी नहीं लगा पाया थे मंदिर के सन्मान और उसकी रक्षा में 20 साइनिक शहिद हो गए थे पर औरंग जिब के साइनिकों को पराजय जहने पड़ी थे सिटी पहलेस आजस्थन का सबसे बड़ा पहलेस है अगर आपको यहां पे जाना है तो तीन सूरुपे टिकिट लगती है अगर अगर पर दिए अजय को चुल स्टूड़े world आपको 100 रुपीज पेई करना है और ID काट दिखाना है जब आप सिटी पैलेस जाते हैं तो आपको बहुत ही बड़ा गेट दिखाई देगा क्योंकि पहले के जमाने में राजा हाथी का भी शौक रखते थे और उनकी लड़ाईया वगेरा करवाते थे इसलिए गेट का बड़ा होना बहुत ज़रूरी था राजा ये शेर को कैद करके भी रखते थे और वो पिंजरा भी आप वहाँ देख सकते हैं महराना उदेशी ने 1569 में इससे बनाने की शुरूरात करवाई थी महल का निर्मान 11 चरणों में पूरा हुआ था पर आश्चरे के बाद यह है कि कई चरणों में बनने के बावचूत इसमें थोड़ा सा भी अंतर नहीं दिखता यह परिसर 400 वर्सों में बने भवनों का समूँ है सिटी पैलेस को 22 राजाओं ने मिलकर बनाया था यह पिछोला जिल के किनारे एक पहाड़ी पर बना है जहां से पूरे शहर की तस्विर दिखा देती है इसके परिसर में 11 महल शामिल है जिन में 22 राजाओं का युगदान रहा है इनमें दिलखुश महल, शीष महल, मूर्चौक, मोती महल और कुरुषना विलास आकर शक्का के इंद्र है का विलास आकर शक्राओं का शक्राओं का शक्राओं का बना है इस महल के कुछ हिस्सों को दो होटलों में बदल दिया गया है जिसके नाम शीव निवास पैलेस और फते प्रकास पैलेस है जहां आप क्रिश्टल से बनी चीज़ों को देख सकते हैं जहां आप क्रिश्टल से बनी चीज़ों को देख से बनी चीज़ों को के इस बनी चीज़ों को देख सकते हैं इस पैलेस में जवीना टंडन और नखनों बेस बिजनसमें गौरल शर्मा जैसी कैल बढ़ी भुस्तियों की शादी हुँ एजका सी्य कुछ भींऀन की शादी में जबीन से gi्जिन से खवड़ को बढ़ी रौर शाया टेक्श्य इस पलास इस बाली इस बाली शीम जाली इस बाली जो च्रीन है झाल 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 सहिल्यों की बाड़ी उदेपुर का प्रमुक और लोप्री उद्यान है. इसका निर्मान अठारवी सद्य में राणा सांगा ने करवाया था और अपनी राणी वो भीड किया था, जो विवा के बाद अपनी अठालीस नोकरानियों के साथ आई थी. फते सागर जील के किनारे पर स्थित या जगा अपनी खुब्सूरी जर्ने, हरे भरे बगीचे और संगे मर्बर के काम के लिए विख्यात है. यहाँ पर लगवाया था, यहाँ पर लगवाया था, हुए फांटेंस, स्पेशली, इंगलेंड से मंगवाय गए थे. कर दो स्थित क्वार TWE Tुन कर दो स्थित ओत काम के लिए ऑांटेंस, स्थित कली जगवाया था जब लगवाया, हता है, छितू जगवाए पल स्थिति झाल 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 झाल